Hello दोस्तों, कैसे हैं आप सब? तो दोस्तों नॉइज़ ने अपनी एक बहुत ही तगड़ी Rugged Smartwatch को लॉन्च कर दिया है, जिसका नाम है noise force plus. और इसके पहले इनकी नॉइज़ फोर्स आई थी, जो कि काफ़ी अच्छी वॉच थी। तो ये उसी का अपग्रेडेड वर्जन है और इसमें काफ़ी सारी चीज़ें इंप्रूव की गई हैं। तो क्या इस वॉच की पूरी कहानी जानेंगे इस वीडियो में, वीडियो एंड तक देखें और चैनल पर नए हैं तो भाई सब्सक्राइब कर लें। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर आपको इस तरह का बॉक्स मिल जाता है, जहाँ पर वॉच की डिज़ाइन बनी हुई मिल जाती है और काफ़ी सारे फीचर्स को मेंशन किया गया है। और यहाँ पर लिखा हुआ है प्राउडली डिज़ाइन इन इंडिया, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। अब बॉक्स को ओपन करते हैं तो यहाँ पर सबसे पहले आपको नॉइस के स्टिकर्स मिल जाते हैं, उसके बाद यूज़र मैनुअल और वारंटी कार्ड दिया गया है। उसके बाद ये रही अपनी वॉच और यहाँ पर एक चार्जिंग डॉक मिल जाता है जिस पर रखकर आप वॉच को चार्ज कर सकते हैं। तो यही सारी चीज़ें बॉक्स में दी गई हैं। बाकी अब आती हैं वॉच की तरफ और देख सकते हैं भाई वॉच काफ़ी ख़तरनाक लग रही है। बाकी जल्दी से इसको ऑन करते हैं और फ़ोन से पेयर करते हैं। और इसको पेयर करना काफ़ी ईजी है, बस एप्लीकेशन को ओपन करना है, उसके बाद जाना है पेयर इन न्यू डिवाइस पे और यहाँ पर वॉच आ जाएगी, इस पर टैप कर देना है और आसानी से वॉच पेयर हो जाएगी। और मज़े की बात यह है कि इसमें आपको सिंगल चिप का सपोर्ट मिलता है, तो आपको बस एक ही जगह पर पेयर करना है और कॉलिंग फीचर एक्टिवेट हो जाएगा, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। रही बात एप्लीकेशन की, तो यहाँ पर आपको नॉइस फिट ऐप का सपोर्ट मिल जाता है, जो कि आप लोगों को पता है कि काफ़ी अच्छी एप्लीकेशन है और आपको ढेर सारे फीचर्स मिल जाते हैं। जैसे कि आप जो जो एक्टिविटी करेंगे उसके रिकॉर्ड्स को देख सकते हैं, उसके बाद वॉच को कस्टमाइज़ कर सकते हैं, जैसे कि वॉच फेस हो गया, नोटिफिकेशन, तो काफ़ी सारे आपको फीचर्स मिल जाते हैं और काफ़ी अच्छी एप्लीकेशन आपको मिल जाती है इसमें। अब फोकस करते हैं वॉच पे, तो सबसे पहले इसकी बिल्ड और डिज़ाइन की बात करें तो यहाँ पर कुछ इस तरह की डिज़ाइन मिल जाती है राउंड डायल में, जो कि काफ़ी मस्त लगती है और इस तरह का आपको स्पोर्टी लुक मिल जाता है इसमें। बाकी यहाँ पर दो बटन दी गई है, एक तो मेन्यू में जाने के लिए है और दूसरी है स्पोर्ट्स मोड के लिए। और बैक साइड में यहाँ पर सेंसर्स मिल जाते हैं, यहाँ पर चार्जिंग कनेक्टर है, यहाँ पर माइक्रोफोन मिल जाता है और इस साइड में स्पीकर वेंट दिया गया है। तो डिज़ाइन काफ़ी अच्छी है, हालांकि इसका साइज़ थोड़ा बड़ा है तो ये पतली रिस्ट वालों के लिए नहीं है, जिनके मीडियम साइज़ की रिस्ट है या फिर बड़ी रिस्ट है, दोनों पे ये ज़बरदस्त लगने वाली है। रही बात बिल्ड क्वालिटी की, तो यहाँ पर इसकी बिल्ड क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा तगड़ी है, क्योंकि यहाँ पर जो साइड्स के फ्रेम मिलते हैं वो पूरे मेटल के दिए गए हैं और जो ऊपर का फ्रेम है वो भी मेटल का मिल जाता है, जबकि दूसरी वॉचेस में हार्ड प्लास्टिक मिलती है, बट इसमें आपको मेटल मिल जाता है जो कि काफ़ी सॉलिड लगता है। और बैक साइड की बात करें तो यहाँ पर प्लास्टिक का यूज़ किया गया है और इसमें आपको कार्बन फाइबर डिज़ाइन मिल जाती है जो कि दिखने में काफ़ी मस्त लगती है। तो बिल्ड क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा सॉलिड है इस वॉच की। और यहाँ पर जो बटन मिलती है वो भी आपको मेटल की मिल जाती है और इसका कलर है ऑरेंज, जो कि काफ़ी मस्त लगता है। और इस पर भी आपको काफ़ी यूनिक सा पैटर्न मिल जाता है जो कि इस तरह की आवाज़ करता है। तो बिल्ड क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा तगड़ी है इस वॉच की। और जो स्ट्रैप मिलता है वो भी काफ़ी अच्छी क्वालिटी का है, सॉफ्ट है और कंफर्टेबल है और रिप्लेसेबल स्ट्रैप है तो आप चेंज भी कर सकते हैं। और इसका साइज़ है ट्वेंटी टू एम एम। तो डिज़ाइन बिल्ड क्वालिटी बिल्कुल एक नंबर है इस वॉच की। और इसमें I P sixty seven की रेटिंग मिलती है, तो लगभग एक मीटर गहरे पानी तक इस वॉच को यूज़ कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर I P sixty eight होता तो बेहतर होता। अब आते हैं इस वॉच के सबसे अमेजिंग पार्ट पे, जो कि है इसका डिस्प्ले। और यहाँ पर 1.46 इंचेस की काफ़ी शानदार क्वालिटी की आपको Amoled Display मिल जाती है, जो कि एक हाई रेजोल्यूशन डिस्प्ले है। तो डिस्प्ले शार्प है, क्रिस्प है और कलर्स काफ़ी अच्छे आते हैं। बाकी ब्राइटनेस काफ़ी तगड़ी है तो आउटडोर में आराम से यूज़ कर सकते हैं इसको। और बेजल की बात करें तो वो ना के बराबर है और आपको फुल डिस्प्ले इसमें मिल जाती है। बाकी Amoled Display तो यहाँ पर ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का फीचर भी दिया गया है और इसमें आपको दो तरह के वॉचेस मिल जाते हैं, एक डिजिटल दूसरा एनालॉग। बाकी जो एनालॉग वॉच फेस है वो आपको कलरफुल मिलता है, जो कि देखने में मस्त लगता है। और इस वॉच का रेस्ट फंक्शन भी काफ़ी रिस्पॉन्सिव है, तो जैसे हैंड को ट्विस्ट करेंगे डिस्प्ले ऑन हो जाएगी और वापस लेकर जाएंगे डिस्प्ले ऑफ हो जाएगी और ये काफ़ी सही से वर्क करता है। और इसमें आपको दो एक्स्ट्रा फीचर्स मिल जाते हैं जो कि नॉइज़ के अलावा किसी भी वॉच में नहीं मिलते हैं बजट में। जैसे कि डिस्प्ले पर टैप करेंगे तो डिस्प्ले ऑन हो जाएगी और इस तरह से करेंगे तो डिस्प्ले ऑफ हो जाएगी और ये मुझे काफ़ी सही लगता है और यूजफुल फीचर है, तो ये भी आपको इसमें मिल जाता है। रही बात वॉचेस की, तो यहाँ पर आपको बिल्ट इन चार वॉचेस मिलते हैं वॉच में, जो कि मुझे थोड़े कम लगे, कम से कम सिक्स होने चाहिए थे। उसके बाद यहाँ पर आप अपना फोटो लगा सकते हैं और क्वालिटी काफ़ी तगड़ी आती है। एप्लीकेशन की बात करें तो वहाँ पर आपको सौ से भी ज़्यादा वॉच फेसेस का सपोर्ट मिल जाता है और आप लोगों को पता है कि जो नॉइज़ का वॉच फेस कलेक्शन है वो काफ़ी ज़बरदस्त है। तो यहाँ पर वॉच फेस के बारे में आप लोगों को चिंता नहीं करनी है, बट यहाँ पर आपको बिल्ट इन चार ही वॉच फेस मिलते हैं जो कि मुझे थोड़े कम लगे। और इसमें आपको दो तरह की मेन्यू स्टाइल मिल जाती है, एक है लिस्ट व्यू, दूसरी है ग्रिड व्यू। अब बात करते हैं इस वॉच के फीचर्स की, तो चलते हैं इसके मेन्यू में। तो सबसे पहले यहाँ पर नॉइज़ हेल्थ में जाएंगे तो यहाँ पर एक्टिविटी, उसके बाद हार्ट रेट, ब्लड ऑक्सीजन हो गया, स्लीप ट्रैकिंग, ब्रीदिंग एक्सरसाइज और यहाँ पर स्ट्रेस मॉनिटरिंग का फीचर भी दिया गया है। और एक्यूरेसी की बात हम लोग आगे करेंगे। उसके बाद नॉइज़ बस में चलते हैं तो यहाँ पर कॉन्टैक्ट्स हो गया, उसके बाद कॉल हिस्ट्री और डायल पैड मिल जाता है और इसमें आप अपने दस कॉन्टैक्ट्स को सिंक कर सकते हैं, जो कि सही है। उसके बाद चलते हैं क्लॉक में, तो यहाँ पर अलार्म हो गया और वहाँ से ही आप अलार्म को सेट कर सकते हैं और कस्टमाइज़ कर सकते हैं। उसके बाद टाइमर हो गया, स्टॉप वॉच और यहाँ पर पोमोडोरो में जाएंगे तो यहाँ पर फोकस टाइम को आप सेट कर सकते हैं। उसके बाद चलते हैं वर्कआउट्स में, तो यहाँ पर आपको वन थर्टी स्पोर्ट्स मोड मिल जाते हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा है और आपको दुनिया भर के मोड्स मिल जाते हैं इसमें। उसके बाद चलते हैं तो यहाँ पर स्पोर्ट रिकॉर्ड आप देख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर रिमाइंडर्स हो गया और यहाँ पर म्यूजिक कंट्रोल का फीचर मिल जाता है, जहाँ पर आपको वॉल्यूम कम और ज़्यादा करने का ऑप्शन भी दिया गया है, जो कि अच्छी बात है। उसके बाद वेदर फोरकास्ट हो गया, जहाँ पर आपको सात दिन का वेदर शो हो जाता है और यहाँ पर काफ़ी डिटेल में जानकारी मिल जाती है, जो कि अच्छी बात है। उसके बाद यहाँ से वॉच फेस को चेंज कर सकते हैं। उसके बाद फ्लैश लाइट और यहाँ पर सेटिंग्स मिल जाती है। अब सेटिंग्स में चलते हैं तो यहाँ पर ब्राइटनेस हो गया, उसके बाद टैप टू वेकअप, उसके बाद रिंगटोन वाइब्रेशन हो गया और यहाँ से रिस्ट वेक ऑन ऑफ कर सकते हैं। और उसके बाद चलते हैं तो यहाँ पर ब्राइट स्क्रीन टाइम का फीचर मिल जाता है और यहाँ पर आपको थर्टी सेकंड्स का टाइम दिया गया है। बाकी आप इसको ऑलवेज ऑन भी रख सकते हैं, बट बैटरी काफ़ी तेज़ी से ड्रेन होगी। उसके बाद डी एन डी हो गया, मेन्यू व्यू और यहाँ पर आपको ऑटो स्पोर्ट्स डिटेक्शन फीचर भी मिल जाता है, जो कि अच्छी बात है। उसके बाद अबाउट कॉल्स हो गया, डिवाइस इन्फॉर्मेशन और यहाँ पर ऑलवेज ऑन को आप ऑन ऑफ कर सकते हैं और कस्टमाइज़ कर सकते हैं। उसके बाद Q R code, reboot, power off, ये सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं। तो देखा जाए तो यहाँ पर आपको ढेर सारे फीचर्स मिल जाते हैं, बट कुछ फीचर्स मिसिंग है, जैसे कि इसमें कैलकुलेटर का सपोर्ट नहीं मिलता है, जो कि होना चाहिए था। उसके अलावा यहाँ पर स्टॉक्स और वर्ल्ड क्लॉक का फीचर भी नहीं मिलता है, जो कि नॉइज़ की ज़्यादातर वॉचेस में मिल जाता है।
तो यहाँ पर आपको जो फीचर्स मिलते हैं थोड़ा सा लिमिटेड मिलते हैं। और एक्यूरेसी की बात करें तो यहाँ पर इस वॉच की एक्यूरेसी काफ़ी तगड़ी है। सबसे पहले इसके पेडोमीटर की बात करें तो यहाँ पर मैंने 100 स्टेप्स लिए और इसने 103 काउंट किए। उसके बाद मैंने उसी को कंटिन्यू किया और 200 स्टेप्स लिए और इसने 200 काउंट किए। तो रिजल्ट काफ़ी हद तक एक्यूरेट आया। और इसमें कनेक्टेड जीपीएस का सपोर्ट भी मिल जाता है। तो अगर आप आउटडोर में वॉकिंग करते हैं या फिर रनिंग करते हैं तो ये आपके फ़ोन के जीपीएस को यूज़ करके लोकेशन ट्रैक कर लेती है। तो आप रूट वगैरह भी देख सकते हैं इसमें। और इसका स्टेप काउंटर काफ़ी अच्छे से वर्क करता है। हार्ट रेट की बात करें तो यहाँ पर हार्ट रेट भी काफ़ी एक्यूरेट आ रहा था और मैंने इसको ऑक्सीमीटर से कंपेयर किया तो देख सकते हैं जो रीडिंग आ रही है काफ़ी हद तक मैच कर रही है। और एसपीओ की बात करें तो इसमें अलग से रेड लाइट सेंसर भी दिया गया है, बट जैसा कि मैं हमेशा कहता हूँ कि आप एसपीओ के लिए वॉच पर भरोसा नहीं कर सकते हैं। और यहाँ पर जो रीडिंग आ रही थी वो थोड़ा सा ऊपर नीचे आ रही थी। बाकी स्लीप ट्रैकिंग की बात करें तो यहाँ पर इसकी स्लीप की एक्यूरेसी काफ़ी अच्छी है और इसमें आपको deep sleep, light sleep, awake time और आरईएम भी शो हो जाता है। तो स्लीप की एक्यूरेसी काफ़ी तगड़ी है इसमें और इससे आप स्ट्रेस मॉनिटरिंग भी कर सकते हैं। तो ओवरऑल देखा जाए तो यहाँ पर एक्यूरेसी काफ़ी अच्छी निकल कर आती है इस वॉच की। बाकी ये कॉलिंग वॉच है तो यहाँ पर आप कॉल से बात कर सकते हैं, कॉल को रिसीव कर सकते हैं, कट कर सकते हैं, म्यूट कर सकते हैं और इसमें आपको क्विक रिप्लाई का फीचर भी मिल जाता है जो कि अच्छी बात है। बट ये फीचर बस एंड्रॉइड फ़ोन के साथ वर्क करता है, आईफोन के साथ वर्क नहीं करेगा। और स्पीकर की क्वालिटी मैं आप लोगों को सुना देता हूँ।
एयरटेल में राउर स्वागत बा। एयरटेल 5G प्लस अब लाइव बा। प्रीपेड संबंधित जानकारी खातिर एक।
तो स्पीकर काफ़ी अच्छा आपको मिल जाता है इसमें। बाकी मैसेज के नोटिफिकेशन की बात करें तो यहाँ पर इंग्लिश का सपोर्ट मिलता है बट हिंदी का सपोर्ट नहीं मिलता है। और अगर कोई एसएमएस भेजता है तो वहाँ पर आप क्विक रिप्लाई दे सकते हैं बस एंड्रॉइड फ़ोन के साथ, आईफोन के साथ ये फीचर वर्क नहीं करेगा। और यूआई की बात करें तो यहाँ पर इसका यूआई अच्छा है बट उतना रिस्पॉन्सिव नहीं है और थोड़ा सा स्लो मुझे लगा। जैसे कि ऊपर से स्वाइप डाउन करेंगे तो यहाँ पर नोटिफिकेशन शो हो जाती है। उसके बाद नीचे से स्वाइप अप करेंगे तो यहाँ पर कंट्रोल सेंटर दिया गया है जहाँ पर आपको ये सारे फीचर्स मिल जाते हैं। उसके बाद लेफ्ट से स्वाइप करेंगे तो यहाँ पर विजेट्स मिल जाते हैं जहाँ पर आपको ये सारे शॉर्टकट फीचर्स मिल जाते हैं। और दोबारा स्वाइप करेंगे तो यहाँ पर आपको शॉर्टकट फीचर्स दिए गए हैं। और राइट से स्वाइप करेंगे तो भी आपको वही फीचर्स मिलते हैं, लूप में दिया गया है। बाकी डिस्प्ले पर टैप करके होल्ड करेंगे तो यहाँ से वॉच फेस को चेंज कर सकते हैं कुछ इस तरह से। और ऊपर वाले बटन को प्रेस करेंगे तो मेन्यू में चले जाएंगे जहाँ पर आपको सारे फीचर्स मिल जाते हैं। और नीचे वाले बटन को प्रेस करेंगे तो स्पोर्ट्स मोड में चले जाएंगे। तो इस तरह का यूआई दिया गया है जो कि अच्छा है। और अगर आपको डिस्प्ले को ऑफ करना है तो बस इस तरह से करना है और डिस्प्ले ऑफ हो जाएगी। और डबल टैप करेंगे तो डिस्प्ले ऑन हो जाएगी। तो यूआई अच्छा है बट मुझे थोड़ा स्लो लगा। और लास्ट में आते इस वॉच के बैटरी बैकअप पे, तो यहाँ पर इसका बैटरी बैकअप काफ़ी ज़्यादा इंप्रेसिव लगा क्योंकि मैं इसको लगभग चार दिनों से यूज़ कर रहा हूँ और अभी भी इसकी बैटरी है 56% पे। हालांकि मैंने ऑलवेज ऑन को ऑफ रखा है बट फिर भी यहाँ पर बैटरी बैकअप काफ़ी अच्छा मिलने वाला है आप लोगों को। और अगर आप ऑलवेज ऑन को ऑन रखते हैं तो आपको दो से तीन दिन का बैटरी बैकअप मिलेगा। बाकी अगर आप ऑलवेज ऑन को ऑफ रखते हैं तो आपको चार से पाँच दिन का आराम से बैटरी बैकअप मिल जाएगा जो कि काफ़ी ज़बरदस्त है। आते हैं वर्डिक्ट पे कि क्या इस वॉच को लेना चाहिए या नहीं। तो इसका जो लॉन्च प्राइस है वो है तीन हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये, मतलब चार हज़ार, और बाद में इसका प्राइस बढ़ जाएगा। तो चार हज़ार में काफ़ी ज़बरदस्त वॉच है, चाहे डिज़ाइन की बात करें, बिल्ड क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा तगड़ी है इस वॉच की। उसके बाद डिस्प्ले शानदार है, एक्यूरेसी काफ़ी अच्छी है और आपको ढेर सारे फीचर्स मिल जाते हैं। रही बात कमी की तो यहाँ पर कुछ कमी है, जैसे कि इसमें आई पी सिक्सटी सेवन की रेटिंग मिलती है जो कि आई पी सिक्सटी एट होना चाहिए था।
उसके बाद यहाँ पर कैलकुलेटर का सपोर्ट नहीं मिलता है और ना ही इसमें वर्ल्ड क्लॉक और स्टॉक्स का फीचर दिया गया है, जो कि नॉइज़ की सस्ती वॉच में भी मिल जाता है। तो ये इसमें कुछ कमी है, बाकी ओवरऑल देखा जाए तो काफ़ी सही वॉच है और आप लोग ले सकते हैं। और इसमें आपको तीन कलर्स मिल जाते हैं, एक तो है जेट ब्लैक जो कि काफ़ी मस्त लगती है, उसके बाद दूसरा है ग्रे और तीसरा है ब्लू। तो आप लोगों की जो मर्जी आप लोग ले सकते हैं। और अगर आप लोगों को लेना है तो इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से जाकर ले सकते हैं। और ये एक मई से फ्लिपकार्ट पर मिलना स्टार्ट हो जाएगी। बाकी आप लोग बताइए आप लोगों को वॉच कैसे लगी, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। और मिलते हैं अगले वीडियो में, अपना ख्याल रखें, बाय।